aryan khan के ड्रग्स मामले में नाम आने के बाद बॉलीवुड के एक और Senior Actor ने अपना रिएक्शन दिया है। इनको जाना जाता है अपनी सटीक बात के लिए और जहां हम अक्सर देखते हैं कि लोग इन्फ्लुएंस में रहकर या फिर किसी के स्टारडम के नीचे दबकर बात करते हैं, ये हमेशा अपनी बात रखते हैं सामने, चाहे कितना ही बड़ा एक्टर क्यों ना हो। मुकेश खन्ना की मैं बात कर रही हूं। aryan khan के arrest होने पर मुकेश खन्ना ने एक न्यूज़ चैनल पर एक पैनल डिस्कशन में हिस्सा लिया, जहां पर उन्होंने अपना रिएक्शन देते हुए कहा कि अगर आप एक सेलिब्रिटी के बेटे हैं, लेकिन नियम कानून जांच अपने हिसाब से चलती है, एक मामला आप पर बना है तो इन्वेस्टिगेशन तो होगा ही। दूसरी बात उन्होंने ये बोली है कि अगर आप सेलिब्रिटी के बेटे हैं और आप ड्रग्स लेते हैं तो इसका प्रभाव दुनिया पर और ज़्यादा गलत पड़ता है, क्योंकि लोग आपको फॉलो करते हैं। ऐसे में अगर ये बात आती है कि आप ड्रग्स लेते हैं तो इसका इम्पैक्ट गलत पड़ता है। तीसरी बात जो मुकेश खन्ना ने बोली वो ये कि ड्रग्स जो है बहुत गंभीर मामला है, ये कोई सिगरेट या शराब वाली बात नहीं है, ड्रग्स वाली बात है जो खुद को तो ख़त्म करती ही है, साथ वालों को भी ख़त्म करती है। ऐसे में ये समस्या बहुत सीरियस है, इस मैटर को सीरियसली लेना ही होगा, फिर चाहे सेलिब्रिटी हो या नॉन सेलिब्रिटी हो। साथ ही उन्होंने नेताओं की क्लास ली। उन्होंने कहा कि हर एक मुद्दे में ये नेता क्यों घुसे चले आ जाते हैं, जब कोरोना आया तब भी नेता घुस गए और अब इस मामले में भी नेता घुस रहे हैं। कोई कह रहे हैं कि रेड फर्जी है, कोई कह रहा है कि ये खान है इसलिए इसके ऊपर इल्जाम लग रहा है। इन नेताओं से अपना काम तो होता नहीं है और ये इन मामलों में तुरंत आ जाते हैं। जो वादे इन्होंने जनता से किए, क्या ये वो वादे पूरे कर पाए? उस पे तो नहीं टिके, लेकिन ये अपनी टांग बीच में अड़ाते हैं, इन्वेस्टिगेशन को और मुश्किल बनाते हैं। एजेंसीज जो है इन्वेस्टिगेशन करने के बजाय इनके इल्जामों के कारण उन्हें सफाई देनी पड़ती है। वो एजेंसीज जिन पर हमें गर्व होना चाहिए कि इतना मेहनत का काम कर रही है, ncb जिसने सत्रह हजार करोड़ का ड्रग्स पिछले दो सालों में पकड़ा है, उस ncb को अभी आकर प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी पड़ी है, दो बार जनता के सामने आकर अपनी सफाई देनी पड़ी है, क्योंकि उन्होंने एक बड़े स्टार के बेटे को ड्रग्स मामले में arrest किया।